ओम शांति। पतित पावन, ऊंचे ते ऊंचा शांति का सागर समर्थ बाप हम आत्माओं को संगम पर आकर शिक्षा देते हैं कि अब ये समय है वापस घर चलने का, तो हमें एक बाप की याद में रहकर अपने विकर्मों को विनाश करना है, जिसके लिए इस दुनिया की अनेक बातों से और संबंधों से अपनी रगों को निकालना है। तो आइए रिवाइज़ करते हैं आज के 9 अप्रैल 2024 के मधुर महावाक्यों को। घर चलने के लिए किन बातों का ध्यान रखना है? सब तरफ से रगें तोड़नी है, ऐसा कोई विकर्म नहीं करना जो ब्राह्मण कुल का नाम बदनाम हो। बाप किन बच्चों को देखकर खुश होते हैं? सुखदाई, सर्विसेबल। कौन से बच्चे बाबा की आंखों में समाये हुए रहते हैं? जिनकी बुद्धि में रहता है कि एक बाबा से ही बोलूं, बाबा से ही बात करूं। कौन से बच्चे बाबा को अति प्रिय हैं? बाबा की सर्विस करने वाले। हम क्यों पढ़ते हैं? सुख के लिए, पावन बनने के लिए। कौन सा नशा हमारे सिवाय किसी और को नहीं रह सकता? इस ड्रामा में हमारा हीरो हीरोइन का पार्ट है, हम विश्व के मालिक बनते हैं। पावन दुनिया कौन सी है? सुखधाम, शांति धाम। हमारे राज्य की विशेषता क्या है? अटल अ-, हमारे राज्य की विशेषता क्या है? अटल, अडोल, अखंड। सेकंड में अशरीरी बनने का फाउंडेशन क्या है? बेहद की वैराग्य वृत्ति। सतयुग में क्या नहीं होता? विकर्म, गर्भ जेल, बीमारियां, रावण राज्य, फालतू ख्यालात, आत्माओं की लेन देन। किसको क्या कहा जाता है? नई सृष्टि को सुखधाम, यहाँ के गर्भ को गर्भ जेल, जिसका शरीर नहीं उसे सदैव शिव, आत्माओं के रहने के स्थान को स्वीट होम, नाम रूप में फंसने वाले को सेमी कुल कलंकित। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा क्यों है। अब तुम्हारी सब तरफ से रगें टूट जानी चाहिए क्योंकि घर चलना है। बाबा कहते हैं भाई भाई को देखो क्योंकि भाई बहन के संबंध में भी बुद्धि जाती है। रावण के लिए मनुष्य बहुत शादमाना करते हैं क्योंकि रावण को जलाने का अर्थ नहीं समझते। बाप हम बच्चों को दुखधाम से सुखधाम में ले जाते हैं क्योंकि काम चिता पर चढ़ते चढ़ते जलकर भस्म हो गए हैं। यहाँ सभी मनुष्य लड़ते हैं क्योंकि निधन के बन जाते हैं। कर्मों का हिसाब किताब, बीमारियां आदि आए तो डरना नहीं है क्योंकि बीमारियां आदि हमेशा के लिए ख़त्म होनी है। हमें किन बातों की धारणा करनी है? बाप से समर्थी का वर्षा लेना है, सदा हर्षित रहने के संस्कार यहाँ ही भरने हैं, पाप आत्माओं से कोई भी लेन देन नहीं करनी है, माया के धोखे में आकर एक दो को दुख नहीं देना है, किसी के नाम रूप में फंसकर कुल कलंकित नहीं बनना है, बीमारियों आदि से डरना नहीं है, सब हिसाब किताब अभी ही चुकतू करने हैं।
ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम सुखदाई बाप के सुखदाई बच्चे हैं, तो सदैव इस बात को स्मृति में रखना है कि हमसे जाने अनजाने किसी को कोई दुख न मिले। हम सदैव सबको सुख देते रहें और इस नशे में रहें कि हमारा ही हीरो हीरोइन का पार्ट है, हम ही विश्व के मालिक बनते हैं। ओम शांति।